हिंडिया वोस्ट्रेलिया, वोर्ल कप सेमी फाइनल, रूम मिला और बाजुए खोली चौका बटोरा नेथन ब्रैककन एक बार फिर उची दिशामे, एक बार फिर चौका बहरी किनारा अब स्लिप नहीं थी, एक और चौका तीसरा गौतम के बल्ले से क्लाक की गेंड को पुल मारा है, पीछे फिल्डर जी नहीं पहुँच पाएंगे, खौतम इस ऑन फाइर और सहवाब में भी की पाटी जो हैंड ये बढ़िया चौका है, ये ट्रेड मार्क विरेंदस सहवाब चौका है पारी किनारा है, दिल्पुल है, विरेंदस सहवाब चौके के बाद अभी गेंड को गवाँ बैठे अपना विकेड रॉबिन उथापा, बढ़िया शॉट इसी बैदान पे पहले भी अच्छी पारिया खेली है मिचल जॉंसन की शॉट गेंड और ये बहुत बढ़िया कैच, दो ओवर में दो सफलताएं मिली है मिचल जॉंसन को जुबरा सेंग, छे, बढ़ा किये शॉट और इस बार ये हवाई फ्लिक है बॉस, स्टैंस में गेंड को पहुँचा है एंडू सैमन्स, लोड डालोगे, तेज खाऊँगे, बढ़ा मैदान उस तरफ ये गेंड उपर गई है, कितनी दूर गई है ये छे रंदे कर जाएगी, उतनी दूर गई है, राबिन इस दा बाट्समा एक बार फिर स्लो गेंड, एक बार फिर बड़ा शॉर्ट, छे रं युवराज के बले से आज चक्के निकल रहे हैं, इस बार गी, छे, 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 छे और ठता दिया है सामने वाली टीम को आई ये एक बार अपने आपको रूम दिया वन बाउंस चौका यहां कर्मो का इस्तमाल किया, रादिन उठपा ने गेंड को आवाने मारा है और छे मित किया है तब्दील अब राउंड दस टंसा है और इस बार भी, छे राने एक बार, ओर मिट आफ, इस बार ओर मिट विकेट बास आ मिस फिल्ड रन आउट का चांस यहां कम्मिनिकेशन ब्रेकडाउन, एक बहुत बढ़िया साज़दारी समाख महेंदर सिंग धोनी, सैमन्स पहले, फास बूलर, अब स्पिनर, नपीज अब वही, सेंट उस्यां यह एक और बढ़िया शॉट है, यह धुनी का शॉट है माइकल क्लार, एक बार फिर यह गवन चुम्भी छपनाया योगरास सिंग इस आउट फायर, यह स्टैंड़ एन अड्मायर बन मोर काहिन, इस बार कितनी ताकत है जी नहीं, जी नहीं, इस बार नहीं है, पीछे फील्डर थे, उनके हाथ में गेन मार बैठे है बहुत जोर से घुमाया गिए, नूची भी काफी गई है और, प्राफस इस बार भी लगता है, बिल्कुल लगता है चौका लगता है और यह लगेगा उस्टेलिया को, दिल पल, रच्छा चौड़ है रोईच शर्मा का नीचे आये हैं बल्लेबाजी करने, और छेवर जड़ दिया है, उनने से ओर की समाप की छे के साथ निकल गई, निकल गई, यह कंट्रोल में बिल्कुल नहीं थे, भागे का मिल गया है साथ, चौके के साथ, ओवर और पारी समाप 188 पर 5, टॉस जीत के बैटिंग का फैसला, वीरू आज खासा स्लो थे 13 गेंदों में, 9 रन पर बागी सरही बनलेबाज, कौतम, मुथपपा, युवराज सिंग, आज की राद युवराज के नाप पैरों पर गेंद, पैरों पर गेंद, तो आशिरवाद नहीं चौके मिलने है जनाथ, फुल टॉस ये गेंद थी, फुल तोल देकर ही गई है, चौके में किया तब्दील मैथी फेडलने, और पी सिंग की गेंद एक बार फिर पैरों पर है, एक बार फिर, चौका नहीं इस पार गेंद उपर गई है, और यहीं खासा दूर गई है, सामने डर्वन का मैदान चोटा है, श्रीशान, श्रीशान ने किया यहाँ, एडम गिलक्रिस को शांच, जो गिंदर शर्मा की कर उपर खड़े थे, और गेंद बहुत उपर हो बहुत दूर भेजा है, श्रीशा प्रवाइट गएफान पठान की गेंद ओर, यह एक कमाल हुआ है, यह खोड़ी सी भी लेप राइट होती, तो ग्राइड होज की खाते में चौका होता है, लेकिन यहाँ भी गेट अपर से बजी की उपर से बतल गई यह गेंद छे रन, आंडू सैमन्स, कड़क शॉट मार है, यह गेंद थी, स्लोट में और यह सामने वाले प्लोट में भेज दिया जनाबने, फुल टॉस, फ्लाट छे, इस बार भी यह फुल गेंद और बहुत बढ़ा छे, यह थोड़ा सा उल्टा लो कहते हैं, गूसरी गेंद डाली थी पर यह सीधा चपका मां दिया जनाबने पर यह थी, स्रीशां, गांद दस कांस, फुल गेंद और जाग यह लगी स्टंस पर, यू मिस, श्रीशां के लेट, यह शौट अंग जैब सा था, यह चेरन में किया तब दील मिस्टर क्रिकेट ने, एफान बठान की यह यह अच्छी गेंद एफान बठान की, बीज यह तो यारकर है, क्या बाद है अर्बजन से, तो गेंद भी लगता है कि कनेक्शन अच्छा नहीं है, गेंद ज्यादा दोर जी नहीं, बढ़िया कैट, बढ़िया कैट, युबरास से, कहले बलने से रहा है, और यह खुल फुल अच्छ, अब तो ओ गया कांद के नाम, एक और सखलता और चारिकता, नतीजा भारत के पक्ष में, एक गेंद पर 20 रच, और मैज भारत के जोली में, जीहाद, चौका के गाम आएगा नहीं, आर्ट एटी, इंडिया है,